Hello everyone, welcome to smart study by Jyoti Nain. मेरा नाम है ज्योति और जैसा कि मैंने आपको बोला था भैया, मैं एक लेक्चर सीरीज स्टार्ट करने जा रही हूँ। दो लेक्चर मैंने डाल दिए हैं, आज ये थर्ड लेक्चर है। थोड़ा सा बीच में डिस्टेंस आ जाता है, थोड़ा टाइम की प्रॉब्लम है मेरे साथ, इस वजह से मैं वीडियो अपलोड नहीं कर पाती। तो आज का लेक्चर बिना किसी देरी के हम स्टार्ट कर लेते हैं। हमने थर्टी क्वेश्चन डिस्कस कर लिए थे, आज का क्वेश्चन हमारा थर्टी फर्स्ट, ठीक है। तो थर्टी फर्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है हमारा, what does the abbreviated term C C C S stand for in the context of cultural study. मतलब इसकी फुल फॉर्म पूछी है। इसकी फुल फॉर्म है, एक मिनट इसके ऑप्शन देख लेते हैं पहले। <clears throat> इसके ऑप्शन देख लें, इसकी एक मिनट, इसकी फुल फॉर्म है centre for contemporary cultural study, ठीक है, centre for contemporary cultural study, ठीक है, ये इसकी फॉर्म है। और ये क्या है, एक ये जो एक इंस्टीट्यूट होता है, इसको सबसे पहले जो बर्मिंगहैम यूनिवर्सिटी है, बर्मिंगहैम यूनिवर्सिटी वहाँ पे इंग्लैंड में है, उसमें इसको एस्टेब्लिश किया गया था पहली बार, ठीक है। It is a centre for cultural study and founded by Richard Hoggart. Richard Hoggart ये हमारे कल्चरल स्टडी से जुड़े हुए थियरिस्ट हैं और इनका एक डिप्टी थे स्टुअर्ट हल, जो कि हमारा हमने कल्चरल स्टडी में राइटर पढ़े होंगे, ये थियरिस्ट हैं दोनों, ठीक है। तो क्या है, the centre for contemporary cultural study established by Richard Hoggart at Birmingham University in England 1964 में। कब की थी? नाइनटीन, एक मिनट, 1964 में इसको एस्टेब्लिश किया गया था, ठीक है। यहाँ से बस इतना ही, ज़्यादा डीपली मत जाना। अगर आपको देखना है एक्सप्लेशन, एक्सप्लेनेशन इसकी देख सकते हैं, लेकिन इतना कुछ है नहीं इसमें। <clears throat> थर्टी सेकेंड क्वेश्चन क्या कहता है, अभी जिसकी हम बात कर रहे थे, Stuart Hall. According to Stuart Hall the concept of the concept played, ये यहाँ पे ऑफ नहीं आना चाहिए, the concept played a seminal role in cultural study. मतलब जो इंपॉर्टेंट रोल अदा किया है वो कौन सा कंसेप्ट है कल्चरल स्टडी से रिलेटेड, वो है हमारा हेजेमनी, ठीक है। जो हेजेमनी है एक टर्म है, इंपॉर्टेंट टर्म है। इसका मतलब क्या है, मतलब जब एक रूलिंग क्लास मैनिपुलेट करती है कल्चर ऑफ द सोसाइटी, ठीक है, एक रूलिंग क्लास अपना जो एटीट्यूड है, अपना जो परसेप्शन है, अपनी जो वैल्यू है, उसको आ, मतलब दूसरी उस पे जो लोअर क्लास है उस पर थोप देती है, भाई ऐसा ऐसा होना चाहिए, वैसा होना। हम होता है ना कई बारी, लाइक अगर मैं बात करूं जैसे कॉलोनियल टाइम पे हम इंग्लिश पीपल से ज़्यादा मतलब उनसे ज़्यादा प्रभावित रहते थे। उन्होंने अपना जो कल्चर है हमारे ऊपर थोप दिया था। उन्होंने ये दिखाया हम बेटर हैं आपसे हर आ, हर फील्ड में, लाइक एजुकेशन में, लाइक हम आ, मतलब हम आ, और क्या रिलीजन में, like way of talking, way of मतलब उनका जो भी है खान पान रहन सहन, वो अपने आप को उन्होंने सुपीरियर दिखाया और हमें इन्फीरियर दिखाया। हमारे स्कल्पचर्स थे जो जो लाइक हमारे भागवत गीता या जो भी रिलीजन, उनको इन्होंने मतलब उनको नीचा दिखाया और अपने उनको रिलीजन को ज़्यादा हाई दिखाया। जब एक रूलिंग क्लास इस टाइप का मैनिपुलेशन करती है लोअर क्लास पे, उसको हेजिमनी बोलते हैं। आज भी हम थोड़ा सा इंग्लिश पीपल से प्रभावित रहते हैं ना, जब भी हमें कहीं ये दिख जाते हैं तो हम इनको अजीब सी नज़रों से देखते हैं, ऐसा लग मतलब ऐसे देखते हैं जैसे ये हमसे बहुत हाई हैं, है ना। तो यही हेजेमनी है। जो ये प्रॉपर वर्ड है hegemony, it was coined by Antonio Gramsci. मतलब ये ग्राम्सियन थियरी, मतलब ग्राम्सियन मतलब एक राइटर है एंटोनियो ग्राम्सी, जो एक मार्क्सिस्ट थियरिस्ट है। याद रखना, इसको पूछा जाता है, ये एंटोनियो ग्राम्सी एक मार्क्सिस्ट थियरिस्ट हैं, उन्होंने ये कंसेप्ट लेके आए थे हेजेमनी का। ठीक है, इसको आप देख लेना। हाँ, एक इम्पोर्टेंट जो है चार ऑप्शन में जो इम्पोर्टेंट चीज रह गई है, एक टर्म है इंटरपिलेशन। ठीक है, interpellation it was a term coined by Louis Althusser, याद रखना इसको, लुइस अल्थुसर, और हेजेमनी एंटोनियो ग्राम्सी। ठीक है, क्वेश्चन समझ आ गया, मतलब कौन सा ऐसी टर्म है जिसने कल्चरल स्टडी में इंपॉर्टेंट रोल अदा किया है, वो है हमारा hegemony. And thirty third question, the book Political Shakespeare, subtitle is essay in cultural materialism, was jointly edited by, मतलब ये किसने एडिट की थी, ये बुक किसकी है? Political Shakespeare, the term coined by Raymond Williams. ठीक है, पॉलिटिकल शेक्सपियर जो वर्ड है ये कॉइन किया था हमारे रेमंड विलियम्स ने। इनका और क्या है, रेमंड विलियम्स का एक और आया था हमारा, शायद इस पेपर में नहीं आया है ना। इनका एक वर्क है इम्पोर्टेंट जो कल्चर एंड सोसाइटी वगैरह से है, शायद नेक्स्ट ही है, हाँ नेक्स्ट क्वेश्चन है वही वहाँ पे डिस्कस कर लेंगे। बस यहाँ पे इतना ही देखो, political Shakespeare term coined by Raymond Williams and the answer of the question is number second, मतलब option second, Alan Sinfield and Jonathan Dollimore. Answer क्या है इस क्वेश्चन का? ये पॉलिटिकल शेक्सपियर जो वर्क है किसने, किसने एडिट किया है? हमारे Alan Sinfield and Jonathan Dollimore ने। और सबटाइटल याद रखना, एसे इन कल्चरल मटेरियलिज्म। ठीक है, और तो इसमें क्या कुछ डिस्कस करना है, इसका आप एक, एक मिनट एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। ये एक्सप्लेनेशन है, बस यही है, रेमंड विलियम्स ने किया है। मेरे को कुछ इसमें कुछ खास लगा नहीं, तो मुझे लगता है इसमें कोई ज़्यादा नहीं नीड नहीं है, लेकिन इसके जो चार ऑप्शन है वो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, उनके बारे में बात करते हैं। इसका ऑप्शन सेकंड है, ठीक है, political Shakespeare, Allen Sinfield and Dollimore, ऐसे भी याद कर सकते हो। अब बात करती हूँ मैं Gilles Deleuze and Felix Guattari. इनका एक वर्क आता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर वर्क भी याद ना रखो तो उसमें स्कीजो, सीजोफ्रेनिया, मतलब पहले वर्क बोल देती हूँ मैं, कैपिटलिज्म एंड सीजोफ्रेनिया, सबटाइटल है एंटी ओडिपस। सीजोफ्रेनिया की स्पेलिंग क्या है? S C H I Z O P H R E N I A, schizophrenia. ये कंसेप्ट है जो इन्होंने डेवलप किया है, ये पेपर में भी पूछा गया है। मतलब इसका एक वर्क है कल कैपिटलिज्म, कैपिटलिज्म की आप स्पेलिंग पता होगा, एंड सीजोफ्रेनिया, ये इनका वर्क है जहां से सीजोफ्रेनिया उठाया गया था। भाई ये किसका कंसेप्ट है, ये किसका है? डेल्यूज एंड फेलिक्स गुटारी, किसका है? जो हमारा फ़र्स्ट ऑप्शन है। क्लियर हो गया होगा ना, इसकी बात कर रहे थे हम, Gilles, Gilles Deleuze and Felix Guattari, इनकी बात कर रहे थे, ठीक है। ये तो इनका वर्क हुआ। और जो कैपिटल एंड सिजोफ्रेनिया, इसका सबटाइटल है anti Oedipus, published in 1972। और दूसरा वर्क जो इंपॉर्टेंट है, a thousand plateaus, a thousand plateaus, उसको भूल जाना, लेकिन ये सीजो कैपिटलिज्म एंड सिजोफ्रेनिया इसको याद रखना। एलन सिनफील्ड की हम बात कर चुके हैं। अब बात करते हैं बिल एस्का, बिल एस एस्क्रॉफ्ट एंड हेलन टिफिन, ये इंपॉर्टेंट है। इनका एक वर्क है the empire writes back, the empire, E M P I R E, empire writes back. और एक और राइटर है इनके साथ, एस्का, एस्क्रॉफ्ट और टिफिन के साथ एक और राइटर है ग्रिफिथ, तीन राइटर है जिन्होंने इस वर्क को लिखा है और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। यहाँ और ये इनको ज़्यादा फैक्ट हो जाएंगे अगर इनको डिस्कस करेंगे। ये दो, ये तीन ही चीज़ याद रखना। डेलीज, डेल्यूज एंड गुटारी का कौन सा वर्क था? कैपिटलिज्म एंड सिजोफ्रेनिया, और एस्कर्ट, टिफिन एंड ग्रिफिथ, मतलब थर्ड ऑप्शन की बात कर रही हूँ मैं। उनका एक वर्क है the empire writes back, publish in 1989, ठीक है। यहाँ से इतना याद रख लेना, मोर देन इनफ होगा। अब क्वेश्चन 34 की बात करते हैं हम, जो कि अभी मैं बोल रही थी रेमंड विलियम्स के बारे में। एक minute, hmm, identify the work which has not written by और ऑथर्ड बाय रेमंड विलियम्स, मतलब रेमंड विलियम्स का कौन सा वर्क नहीं है। तो इनका जो ऑप्शन क्या है क्वेश्चन का, option 4 is right, the making of English working class, ये इनका वर्क नहीं है, ठीक है। नोट पूछा है रेमंड विलियम्स का। और ये किसका वर्क है? The making of English working class, E, E P Thompson, E P Thompson का ये वर्क है, जो कि एक न्यू लेफ्ट हिस्टोरियन थे। इनके जो वर्क हैं, अभी बात कर लेते हैं रेमंड विलियम्स की। एक मिनट, सॉरी फॉर डिस्टर्बेंस। हम बात कर रहे थे रेमंड विलियम्स की। जो हमारे रेमंड विलियम्स हैं उनके वर्क हैं the country and city, culture and society and modern tragedy. सबसे जो, अ, क्रोनोलॉजी में भी आ सकते हैं ये वर्क। सबसे पहला वर्क है इनका culture and society, publish in 1958, and then the long revolution, ये भी इनका ही वर्क है, the long revolution publish in 1961, and then comes country and city 1973, और फिर अनदर वर्क है जो ऑप्शन में दिया हुआ modern tragedy. It was, it was a response to the death of tragedy, मतलब ये रिस्पॉन्स में लिखा गया है, एक वर्क है द डेथ ऑफ ट्रेजेडी। ये वर्क रिटर्न मतलब किसका वर्क है, ये जॉर्ज स्टीनर का। किसका वर्क है ये, जॉर्ज स्टीनर का वर्क है। एक मिनट मैं आपको ये एक्सप्लेनेशन अच्छे से दिखा देती हूँ। जो डेथ ऑफ ट्रेजेडी जो वर्क है जॉर्ज स्टीनर का वर्क है, इसके रिस्पॉन्स में हमारे रेमंड विलियम्स ने जो वर्क लेके आए थे द मॉडर्न ट्रेजेडी। ऐसे करते थे ना, अ, ऐसा होता है ना, रिप्लाई में, अ, वर्क लिख देते हैं, है ना, तो ये ऐसे ही है modern tragedy written by Raymond Williams. और इसकी बात हम कर चुके हैं the making of English class, the making of English working class by E P Thompson. The next question is, uh, uh, second language is, मतलब डेफिनेशन पूछी है इसमें, दो इसका ऑप्शन है any other, any language other than the language learners native language और मदर, मतलब जो लर्नर है जो किसी लैंग्वेज को दूसरी लैंग्वेज को सीखना चाहता है, उसकी जो मदर टंग है उसके अलावा जो भी लैंग्वेज वो सीखना चाहता है वो सेकंड लैंग्वेज होगी। अगर मेरी मदर टंग हिंदी है तो मैं, मेरी सेकंड लैंग्वेज क्या होगी जो मैं सीखना चाहती हूँ, लाइक अगर मैं इंग्लिश सीखना चाहती हूँ तो मेरी सेकंड, सेकंड लैंग्वेज इंग्लिश होगी। अगर मैं चाइनीज़ सीखना चाहती हूँ तो मेरी सेकंड लैंग्वेज चाइनीज़ होगी। अगर मैं फ्रेंच सीखना चाहती हूँ तो मेरी सेकंड लैंग्वेज फ्रेंच होगी। लेकिन मेरी फर्स्ट, अ, लैंग्वेज कौन सी है, मदर टंग, और सेकंड जो मैं सीखना चाहती हूँ। ठीक है, यहाँ से एक्सप्लेनेशन की कोई ज़रूरत नहीं है। हाँ, एक वर्ड है यहाँ पे सजेस्टोपीडिया, एक मिनट, हाँ मैं जिसकी बात कर रही थी द वर्ड सजेस्टोपीडिया, यहाँ पे एक्सप्लेनेशन में है जो मेरे सामने आया था, मुझे लगा इसको एक्सप्लेन कर देना चाहिए। ये सभी जो दिए हुए हैं ये अप्रोचेज हैं सेकंड लैंग्वेज सीखने की, क्या-क्या अप्रोच हो सकती हैं, लाइक, एक मिनट, हम्म, लाइक हमारा साइलेंट वे है, सजेस्टोपीडिया है, कम्युनिटी लैंग्वेज लर्निंग है, total physical response method, communicative approach which was influenced by Krashen theory. ठीक है, तो इनमें से सबसे इंपॉर्टेंट जो हो जाती है आपको पता होना चाहिए suggestopedia. Suggestopedia was, uh, uh, developed by George Lozanov. ठीक है, इसके चार स्टेप होते हैं, मतलब चा-, इसमें चार फेज होते हैं। पहला होता है डेसिफरिंग, दूसरा होता है concerting, third is elaboration, elaboration and fourth is production.
ठीक है, ये तीन फेज होते हैं सजेस्टोपीडिया में, मतलब ये एक टाइप में, मतलब ये सेकंड लैंग्वेज लेने, सीखने के मेथड है ना, तो ये कैसे सिखाते हैं, तो वो मेथड है। सबसे पहले डेसिफरिंग को करते हैं, teacher provide some written material, कुछ रिटन मटेरियल बच्चों को देता है और बच्चों को वो ट्रांसलेट करना होता है। एक साइड लेफ्ट हैंड साइड आपको रिटन मटेरियल होता है और राइट हैंड साइड आपको उसकी ट्रांसलेशन लिखनी होती है। ये होता है डेसिफरिंग। देन कम्स जो सेकंड स्टेप है कंसर्टिंग। इसमें दो फेज होते हैं कंसर्टिंग के अंदर, एक्टिव एंड पैसिव, जहाँ पे टीचर क्या करता है, रीड करता है, बच्चे उसको फॉलो करते हैं, उसके साथ बोलते हैं, और पैसिव में सिर्फ बच्चे सुनते हैं, ठीक है। And then elaboration, when students have learn, मतलब क्या होता है यहाँ पे बच्चे सीख जाते हैं, और प्रोडक्शन में क्या वो प्रोड्यूस करने लगते हैं, मतलब वो बोलने लगते हैं, है ना। धीरे धीरे जो भी आएगा ना, मैं वन बाय वन इसको डिस्कस करती जाऊंगी, जितने भी मेथड्स हैं। आज सजेस्टोपीडिया मोर देन इनफ होगा, अदरवाइज वीडियो काफी लंबी बन जाएगी। जो क्रेशंस थियरी है इसको भी मैं अच्छे से एक्सप्लेन करूंगी, तो ध्यान से देखते रहना हर वीडियो को। The next question is, when a learner second language learning system seems to freeze or get stuck at some more or less, uh, deviant stage, that phenomena is known. मतलब इनो ये पूछ रहे हैं, जब एक सेकंड लैंग्वेज लर्निंग सिस्टम में कुछ स्टक हो जाता है, मतलब कुछ बाधा आ जाती है, आगे कुछ काम, अ, पॉसिबल नहीं हो पाता, फर्दर डेवलपमेंट नहीं हो पाती, तो वो कंसेप्ट क्या कहलाता है? वो है fossilization. It was developed by Slinker. The concept was, एक minute, the concept was developed by Slinker, ठीक है। और ये सबसे पहले इसको लेके आए थे, और इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है, अरे एक मैं पेन लेने लगती हूँ ना, पता नहीं क्या कहाँ से क्या बटन प्रेस हो जाता है, इसको यहाँ पे लगा देती हूँ। तो हाँ, fossilization, fossilization refers to the process in which incorrect language becomes a habit. मतलब हम कोई लैंग्वेज सीख रहे हैं, लाइक इंग्लिश सीख रहे हैं, अ, हमारी प्रोनाउंसिएशन गड़बड़ कर जाती है और वो हमारी हैबिट बन जाती है, उसको हम चाह कर भी ठीक नहीं कर पाते। That can not be easily corrected, जिसको हम ठीक नहीं कर पाते, वो फोसिलाइजेशन है, वो प्रोसेस, समझ गए, ठीक है। तो और ये बता चुकी मैं, स्लिंकर ने इसको डेवलप किया है। Slinker and Lamendella further redefined it, मतलब इसको और ज़्यादा रिफाइंड किया है आगे, इसको और पढ़ लेना, लेकिन जो इंपॉर्टेंट चीज़ें थी मैंने बता दिया। And thirty seventh question is integrative motivation refers to. Integrative motivation का मतलब क्या है? इसका मतलब है language learning for personal growth and cultural enrichment, अपनी ग्रोथ और अपने कल्चर के ग्रोथ के लिए इंटीग्रेटिव मोटिवेशन इसका मतलब है, ठीक है। ये कंसेप्ट किसने डेवलप किया था? आर सी गार्डनर और जेड डोर्नी। जेड डोर्नी और आर सी गार्डनर ने इस कंसेप्ट को डेवलप किया था, और ये भी सेकंड लैंग्वेज लर्निंग से रिलेटेड है, ठीक है। यहाँ पे और ज़्यादा समझाने के लिए कुछ है नहीं।
जो जहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट होते हैं वहाँ पे मैं आपको बता देती हूँ। Thirty eight question says about what in 1835 which of the following language was replaced by English. English से कौन सी लैंग्वेज रिप्लेस कर दी गई थी 1835 में, ठीक है, as official language of the English East India Company. मतलब 1835 की बात कर रहे हैं, उस टाइम क्या था हमारा, मुगल साम्राज्य चल रहा था ना हमारे इंडिया में, तो क्या हो सकती है हमारी लैंग्वेज, संस्कृत नहीं हो सकती, अरेबिक नहीं, पर्सियन थी भाई, है ना। तो उस टाइम पे मुगल एडमिनिस्ट्रेशन के टाइम पे हमारी पर्सियन लैंग्वेज थी। 1835 का जो चार्टर एक्ट आया था उसने इसको पर्सियन लैंग्वेज को रिप्लेस करके इंग्लिश लैंग्वेज हमारी आ गई थी। और 1835 के पास हमारे गवर्नर कौन थे, लॉर्ड विलियम बेंटिक। ये क्वेश्चन पूछा जाता है कई बार, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये 1835 का चार्टर एक्ट। ये फिर नेक्स्ट क्वेश्चन इसी पे बेस्ड है, नहीं एटी, हाँ 1835 का ही है, इंपॉर्टेंट है भाई ये कंसेप्ट। <clears throat> इसमें पूछा गया है चूज द करेक्ट ऑप्शन, मतलब करेक्ट ऑप्शन कौन सा है। The Magna Carta of Indian education in colonial period refers to missionary clause, नहीं ये गलत है भाई। मैग्ना कार्टा जो सबसे, मैं आपको एक्सप्लेन सीधा बता देती हूँ, जो 1835 का जो 1850 जो वुड डिस्पैच आता है ना 1854 में, उसको मैग्ना कार्टा बोला गया है। वहाँ पे काफ़ी कुछ हमारे एजुकेशन सिस्टम में काफ़ी कुछ सुधार हुए थे, इस वजह से उसको मैग्ना कार्टा बोला गया है। तो हमारा option fourth is right. The Wood dispatch education, Wood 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 education dispatch of 1854 known as Magna Carta of Indian education. ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है भाई, इसको कर लेना। यहाँ से इतना ही। और ये वुड कौन है, ये चार्ल्स वुड है हमारे। नेक्स्ट क्वेश्चन इज 40। अब बात कर रहे हैं which of the following play of William Shakespeare was translated in into Bengal Bengali and directed by Girish Chandra Ghosh. ठीक है, किसने शेक्सपियर का, गिरीश चंद्र घोष ने कौन, शेक्सपियर का कौन सा वर्क ट्रांसलेट किया था बंगाली में, वो था हमारा मैकबेथ, मैकबेथ। ठीक है, गिरीश चंद्र घोष हैं कौन, एक प्लेराइट हैं, एक्टर हैं और डायरेक्टर। और इनके जो इम्पोर्टेंट वर्क है, इम्पोर्टेंट वर्क इनका तो कुछ खास नहीं है, लेकिन इन्होंने जो ट्रांसलेशन किया वो ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, वो देख लो आप। ये है हमारी जो मैकबेथ को तो इन्होंने ट्रांसलेट किया ही, और टाइम पीरियड है 1893। और जो इम्पोर्टेंट है बंकिम चंद्र के जो वर्क हैं नैलिनी, मार नैलिनी, विश्वरक्षा, दुर्गेश नंदिनी, ठीक है। बंकिम चंद्र चटर्जी के कौन से कौन से, बंकिम चंद्र हाँ चटर्जी ही हैं ये, मतलब यहाँ पे फुल नेम नहीं दिया। बंकिम चंद्र के वर्क इन्होंने जो मृणालिनी, विश्वरक्षा, दुर्गेश नंदिनी, और फिर मधुसूदन का जो वर्क था मेघदूत, मे, मेघवद, मेघनाथ वध, जो इन्होंने ट्रांसलेट किया था। और नबीन चंद्र पालसियर युद्ध, पालसियर युद्ध इनको इन्होंने ट्रांसलेट किया था। कौन कौन थे हमारे? बंकिम चंद्र का, का वर्क थे तीन, और एक वर्क था मधुसूदन का जी का, और तीसरा था नबीन चंद्र, ठीक है, इनको याद कर लेना। Then हाँ, इस ये इंपॉर्टेंट मैं बार बार क्यों बता रही हूँ, क्योंकि जरूरी नहीं है इनकी ट्रांसलेशन पूछी जाएगी, आपसे सिर्फ इतना भी पूछा जा सकता है मृणालिनी या विश्वरक्षा या दुर्गेश नंदिनी किसका वर्क है, ठीक है, ऐसे भी पूछ सकते हैं। मेघनाथ वध तो शायद पूछा भी गया है। Which of the following work of Browning are pure drama, मतलब ड्रामा कौन सा है? इसमें हमारा स्टैफोर्ड, स्ट्रैटफोर्ड इनका जो वर्क है 1837 में पब्लिश्ड है ये, और दूसरा है अ ब्लोट इन, अ ब्लोट इन स्यूचोन, जो भी इसकी स्क्यूचोन है, स्यूचोन, जो कुछ भी इसकी प्रोनाउंसिएशन है देख लेना। और जो बची हुई हैं ये इसकी पोइम्स हैं, ठीक है। तो इसकी एक्सप्लेनेशन पे चलते हैं। जो स्ट्रैटफोर्ड थर्टीन, एटीन थर्टी सेवन में पब्लिश्ड है, जो बेल्स एंड पोमीग्रेनेट्स ये क्या है, कलेक्शन है जिसमें प्लेज पब्लिश हुए थे इनके, ठीक है। और पीपा पासिस ये तो हमारा ऑप्शन में ही था, लोरिया और बोल्ट इन स्किन, ये हमारे रॉबर्ट ब्राउनिंग के वर्क है, विक्टोरियन राइटर थे भाई ये। अब बात करते हैं forty second question, who among the following poet have lived in Australia. Australia में कौन सा पोइट है जो रहते थे? यहाँ पे ना ऑप्शन में गलत दे रखा है, हमारा ऑप्शन होना चाहिए जूडिथ राइट और कैथ वॉकर, ठीक है, ये दो राइटर हैं जो ऑस्ट्रेलियन हैं, और इनमें ऐसा कोई ऑप्शन नहीं है ए और सी वाला, तो ऑप्शन में गड़बड़ है। और जो ये यूसुफ, ये जो बी ऑप्शन दे रखा है यहाँ पे ए और सी है, ये जो बी ऑप्शन है ये अमेरिकन राइटर है, ठीक है, तो ये होना नहीं चाहिए। और टी एस इलियट आपको पता है अमेरिकन ब्रिटिश राइटर है, अमेरिका से आए थे लेकिन ब्रिटिश हैं, मतलब वहाँ पे आके बस गए थे, ठीक है। इसकी एक्सप्लेनेशन में जाने की इतनी ज़रूरत नहीं है, लेकिन कैथ वॉकर का अदर नेम्स आप देख सकते हो यहाँ से, ओड्रुगु नुनकल ये इनके नेम है, एक, एक अदर नेम था इनका जैन मैरी रस, रस का, ठीक है।
अभी बात करते हैं हम फोर्टी थर्ड क्वेश्चन की। हमारे Alexander Pope in essay on criticism Pope मतलब पोप ने क्या बोला, क्या क्या इसके बारे में बात कर रहे हैं ये। तो ये इसमें क्या बात करते हैं, ये एसे ऑन क्रिटिसिज्म जो पब्लिश है सेवनटीन इलेवन में पब्लिश्ड है ये, और इसमें बात करते हैं causes of faulty criticism and praise the great critic of past. कुछ पास्ट के क्रिटिक्स हैं उनको प्रेज करते हैं और फॉल्टी क्रिटिसिज्म के बारे में बात करते हैं। और सेकंड ऑप्शन जो राइट है, analyse the cause of faulty criticism and characterise the good critics. Good critics कैसे होने चाहिए। अब बात करें हम, ये दोनों ऑप्शन ठीक है, मतलब answer A and B and और जितने बच गए वो गलत हैं। ठीक है, आंसर ए एंड बी। तो हमारा ऑप्शन कौन सा राइट होगा, ऐसे ऑप्शन दे रखे हैं इसके, तो option A and B is right. अब बात करते हैं हम एसे ऑन क्रिटिसिज्म। इसमें जो अभी बात की है इन्होंने, प्रेज किया है पास्ट के जो क्रिटिक्स हैं वो कौन से कौन से हैं, जो वो है हमारे Virgil, Homer, Aristotle, Horace and Longinus. ठीक है, this is a testament to believe that the imitation of the ancient is ultimate standard for taste. मतलब एंशिएंट की इमिटेशन हमें करनी चाहिए, इस टाइप से बातें कर रहे हैं। ठीक है, बस आपको यही याद रखना है। ये इन राइटर्स को प्रेज करते हैं जो पास्ट के क्रिटिक्स हैं, और ये होरेस आर्स पोइटिका वहाँ से इंस्पायर्ड है, वहाँ से इंस्पायर होकर इन्होंने इस वर्क को लिखा है। ठीक है, नेक्स्ट चलें। Next question is forty four. Which of the following plays are written by Harold Pinter, famously known for his comedy of menace. ठीक है, हैरोल्ड पिंटर का नाम आते ही आपको ये पता होना चाहिए, कॉमेडी ऑफ मीनेस के लिए ये काफ़ी पॉपुलर थे। ठीक है, तो आंसर अभी बात करते हैं इसमें से जो इनका आंसर, एक तो फैमिली वॉइस इनका वर्क है, the room and no man's land, ये इसके वर्क है। तो आंसर कौन सा कौन सा हुआ हमारा, कौन सा हुआ, अ ए सी एंड डी। तो हमारा ऑप्शन होगा third, A C and D. हाँ, यहाँ पे मिसप्रिंट हो रखा है भाई बुक में, जो आंसर इन्होंने सेकंड दे रखा है, लेकिन ये सेकंड नहीं है, यहाँ पे थर्ड होना चाहिए, थर्ड ऑप्शन राइट है। ठीक है, कॉमेडी ऑफ मीनेस के बारे में मैं बता ही चुकी हूँ आपको, इसकी एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। अगर मैं बात करूँ सबसे पहले the room की, ये पब्लिश हुआ है एटीन नाइनटीन फिफ्टी सेवन में। इसमें क्या होता है, यहाँ पे दो करेक्टर हैं, रोज एंड बर्ट, जो हस्बैंड वाइफ हैं। इवनिंग का सीन है, ये बस रोज ही बोलती रहती है, जो वाइफ है वही बोलती रहती है, उसको खाना सर्व कर रही है और बोल रही है। वहाँ से जो बर्ट है इसका कोई रिस्पॉन्स नहीं है।
ये इसी इतना ही है ये वर्क, ठीक है। अब बात करें फैमिली वॉइस, यहाँ पे क्या है, यहाँ पे एक मदर है, उसका बेटा है और उसके हस्बैंड की डेथ हो चुकी है और उसके फादर, जब फादर से अपने फादर से ये लेटर्स के थ्रू बातें करती है, ठीक है। ये है फैमिली वॉइस और ये एक रेडियो ड्रामा है, ठीक है। क्या है ये? एक रेडियो ड्रामा। अब बात करूँ मैं नो मैंस लैंड, ये भी हैरोल्ड पिंटर का वर्क है, 1974 में पब्लिश्ड है। और अभी जो अदर ऑप्शन थे वहाँ पे, कौन से कौन से ऑप्शन थे हमारे? Krapp's Last Tape and A Moon for Miss Bigotten. तो ये वर्क है Krapp's Last Tape written by हमारे सैमुअल बेकेट। सैमुअल बेकेट का अदर वर्क कौन सा है, कमेंट करिए। सैमुअल बेकेट के वर्क मैं बार बार रिपीट करती हूँ अपने लेक्चर्स में, अ, अगर आपको पता है तो आप कमेंट करके वो लिखिए। सैमुअल बेकेट का सबसे इंपॉर्टेंट जो काफ़ी पॉपुलर वर्क है, कमेंट बॉक्स में कमेंट करें उस पर, ठीक है। तो और दूसरा है A Moon for Miss Begotten written by Eugene O'Neill, Eugene O'Neill. Last and forty fifth question is which of the following have not written by Mahesh Dattani. Mahesh Dattani ने कौन सा वर्क नहीं लिखा है? और सबसे पहले बात कर लेती हूँ मैं कौन से कौन से वर्क उनके हैं। जो पहला वर्क उनका ही है the Dance Like a Man, very very important है। On a Muggy Night in Mumbai, ये दोनों वर्क इसके हैं, जो बच गए इनके वर्क नहीं है, ठीक है। देख लेना इसको, ऑप्शंस में थोड़ा गड़बड़ कर रखिए आप, इसको बस इतना याद रखना, Dance Like a Man and On a Muggy Night in Mumbai. Dance Like a Man में क्या होता है, यहाँ पे एक बेटा होता है, उसका बेटा को डांस में काफ़ी शौक है, लेकिन वो लड़कियों की तरह डांस करता है, तो उसके पापा को ये चीज़ें पसंद नहीं आती। वो उसको बार बार बोला जाता है भाई तू you should dance like a man, वो उसकी शादी कर देते हैं। तो इस टाइप से चीज़ें चल रही हैं इसमें, और वो भारतनाट्यम डांसर से सा-, अ, कुछ इस टाइप का है इनमें, ठीक है। और इसको मस्ट रीड है भाई ये डांस लाइक ए मैन। अब दूसरा वर्क है जो On a Muggy Night in Mumbai, it, it discuss about the homosexuality, ठीक है, इस पे बेस्ड है। अब बात करें अदर ऑप्शन की, अदर ऑप्शन कौन से थे हमारे? ब्रेवली फॉर द क्वीन, ये भी दत्तानी का, सॉरी भाई, सॉरी सॉरी सॉरी, ठीक है ठीक है, ये मैं, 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 मैंने ध्यान नहीं दिया इसमें। कौन सा? ब्रेवली फॉर द क्वीन, ये भी हमारे महेश दत्तानी का ही वर्क है, ठीक है। यहाँ it talks about the exploitation of male, exploitation of male, मतलब जहाँ वैसे तो वुमेन की एक्सप्लॉयटेशन होती है, यहाँ पे मेल की एक्सप्लॉयटेशन दिखाई गई है, ठीक है। और जो बच गया A Touch of Brightness written by Pratap Sharma, and the La one more, the one more work जो अपन अपने ऑप्शंस में था वो है The Fire and the Rain, it written by Girish Karnad, ठीक है।
क्या तीन वर्क जो है हमारे जो महेश दत्तानी के हैं, कौन से कौन से हैं? Bravely fought the queen, on a muggy night in Mumbai और डांस लाइक ए मैन। ये वर्क किसके हैं? महेश दत्तानी के। The fire and the rain written by Girish Karnad and the a touch of brightness written by Pratap Sharma. आज के क्वेश्चन यहीं तक, यहीं पे मैं वीडियो को एंड करना चाहूँगी। अगले नेक्स्ट क्वेश्चन हम करेंगे। अभी मैं सोच रही हूँ थर्टी क्वेश्चन डिस्कस किया करेंगे, fifteen question more than enough नहीं होते, ऐसे पेपर जल्दी कंप्लीट नहीं होंगे, ठीक है। तो यहीं पे मैं वीडियो को एंड करना चाहूँगी। अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आते हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और वहाँ पे कमेंट भी करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें जिनको इसकी नीड है। हाँ, एक इंपॉर्टेंट बात है, जो बच्चा ये पेपर कर लेगा ना वो हंड्रेड परसेंट नेट क्वालिफाई कर जाएगा। मतलब जितना जितना कुछ पढ़ा है ना आज तक आपने, उसका रिवीजन करो और ये मेरी ये सीरीज़ देखो, आपका नेट मैं हंड्रेड परसेंट गारंटी लेती हूँ आपका नेट हो जाएगा। तो हाँ, वीडियो अभी आगे आने वाली जो वीडियो वो काफ़ी लंबी होंगी क्योंकि थर्टी क्वेश्चन करने वाले हैं नेक्स्ट। तो मैं वीडियो को यहीं पे एंड करना चाहूँगी। मैं अगेन बोलती हूँ, अगर आपको मेरा चैनल पसंद आता है तो इसको सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। हाँ, कमेंट भी ज़रूर करें, थोड़ा मेरे को ना मोटिवेशन मिलता है वहाँ से, ठीक है। तो वीडियो को मैं यहीं पे एंड करना चाहूँगी। Thank you, thank you for today.